नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राकेश और आप देख रहे हैं go to online. तो आज के इस video में हम आपको सिखाएंगे ATM machine से cash deposit करना, यानी ATM machine से कैश जमा कैसे करते हैं, क्योंकि बहुत सारे भाई कैश निकालना जानते हैं लेकिन कैश जमा करना नहीं जानते हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हो तो वीडियो के नीचे आपको लाल रंग में सब्सक्राइब बटन दिख रहा होगा, उसको दबा करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही साथ बेल आइकन को ऑल पर सेलेक्ट कर लें ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। देखिए, cash deposit करने से पहले आपको दो चीज़ ध्यान में रखनी है। आपको सौ से छोटा नोट नहीं लेके जाना है और कोई भी नोट आपका कटा फटा या गंदा नहीं होना चाहिए, नहीं तो आप डिपॉजिट नहीं कर पाएंगे। तो कैसे डिपॉजिट करना है ATM machine से कैश, तो उसके लिए हम आपको ले चलते हैं एसबीआई के एटीएम पर। तो देखिए, मैं आ चुका हूँ स्टेट बैंक के एटीएम पर और सबसे पहले आपको क्या करना है, अपना ATM card इंसर्ट करना है और डिस्प्ले पर लिखा हुआ है, यहाँ पर आप देख लीजिए, प्लीज़ इंसर्ट योर कार्ड। तो आपको कार्ड को कैसे इंसर्ट करना है, कैसे लगाना है, आप देख लीजिए मैं कैसे लगा रहा हूँ। इसी तरह आपको आहिस्ता आहिस्ता कार्ड को अंदर धकेलना है। कार्ड लगाने के बाद में आपको वेट करना है। यहाँ पे लिखा हुआ है hi please do not remove your chip card, यानी आपको कार्ड बाहर नहीं निकालना है। तो चैनल पर पहली बार हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर लें। तो हम यहाँ पर थोड़ा सा वेट करेंगे और वेट करने के बाद में यहाँ पर आपके सामने देखिए लैंग्वेज सेलेक्ट करना है आपको, तो मैं इंग्लिश सेलेक्ट कर देता हूँ यहाँ से। इसके बाद 10 से 99 के बीच में आपको कोई भी संख्या यहाँ पर एंटर कर देनी है, जो आपकी मर्जी हो वो दो अंक यहाँ पर आप डाल दीजिए और यस पर क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद में अब आपको अपना ATM pin डालना है और ATM pin को हमेशा आप छुपा कर डालें, ठीक है। ATM pin डालने के बाद में आपको पिन जनरेशन वाले बटन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद में आपके सामने बहुत सारे ऑप्शन आ जाएंगे, तो आपको क्या करना है, बैंकिंग वाला ऑप्शन क्लिक कर देना है। इसके बाद में आपको क्या करना है, डिपॉजिट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद में यहाँ पर तीन ऑप्शन है, तो आपको cash deposit वाले ऑप्शन को प्रेस करना है, ठीक है। cash deposit पर क्लिक करने के बाद में अब देखिए थोड़ा सा हम वेट करेंगे और आपके सामने नया पेज ओपन हो जाएगा और यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर लिमिट दिखा रहा है, आप दो लाख रुपए तक ही cash deposit कर पाएंगे। तो आपको क्या करना है, कंटिन्यू पर क्लिक करना है। कंटिन्यू पर क्लिक करने के बाद में आपको यहाँ सेलेक्ट करना है करंट अकाउंट, सेविंग अकाउंट। तो यहाँ पर मैंने अपना सेविंग अकाउंट पर सेलेक्ट कर दिया है। सेलेक्ट करने के बाद में थोड़ा सा हम वेट करेंगे और नीचे ड्रॉज ओपन हो जाएगी जहाँ पर हमें कैश डालना है, तो हम थोड़ा सा वेट करते हैं। इसके बाद में हमारी ड्रॉज ओपन हो जाएगी और इसमें आपको नोट ऐसे ही खड़े रख देने हैं और नोट रखने के बाद में एंटर बटन को प्रेस कर देना है। इसके बाद में थोड़ा सा वेट करेंगे और यहाँ पर नोट हमारे गिने जा रहे हैं और यहाँ पर पूरा ब्यौरा यहाँ पर आ चुका है कितने नोट हैं हमारे और किस टाइप के नोट हैं। और इसके बाद में आपको कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है और क्लिक करने के बाद हम थोड़ा सा वेट करेंगे। वेट करने के बाद में अब हमारे सामने हमारी स्लिप जो है आ जाएगी, तो हम थोड़ा सा वेट करते हैं। तो यहाँ पर देखिए हमारी जो डिपॉजिट स्लिप है वो यहाँ निकलने वाली है। तो जब तक चैनल को सब्सक्राइब कर लें तो हम थोड़ा सा वेट करते हैं। तो अभी हमारे सामने जो स्लिप है वो निकलने वाली है। और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें, चैनल पर पहली बार हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें। तो यहाँ पर देखिए हमारी स्लिप आ चुकी है और इस पर पूरा ब्यौरा है कि हमारे जो सत्रह सौ रुपये हैं वो जमा हो चुके हैं।